आज मैं आपको खुटनों के दर्थ के लिए छोटा सा एक इलाज बताने जा रही हूं जो इलाज देखने में तो छोटा है समान भी बहुत जादा नहीं लगेगा लेकिन उमीद है आपको बहुत जल्दीस से फायदा होगा यह आपके पाउं की सूजन को दूर करेगा आपको रिलीफ देगा चलिए हम पहले स्टार्ट करते हैं इसको बनाना अब इसके देखे आप समान देखने यह चूना है यह चूना आपको आराम से 2 रुपे का किसी भी पनवाडी की दुकान से मिल जाएगा यह चूने को बहुत महंगा नहीं है यह पूरा मैंने एक पाउच लि और यह आप देख रहे हैं हल्दी है यह सिरफ यह चार समान है जो आपके घुटनों के लिए बहुत फायदे मंद है इवन पहले अगर लोगों के कोई हड़ी भी तूट जाती थी तब भी जो पुराने वैद थे जो कोई भी हड़ी तो जोडने के लोग थे वो लोग इसी जो को यूज करके उसकी हड़ी को ठीक करते थे क्योंकि इससे टूटी भी हड़ी थीख हो जाते है स्वैलिंग ठीक हो जाएगे गुटनों के लिए तो यह राम बान है यह अजमाया हुआ नुकसा है अगर आप इसको यूज करेंगे आप नेक्स डे में ही देखेंगे आप हल्ली डाल दी चूने का पाउच लिया मैंने थोड़ा लिक्वेड है अभी यह पूरा डाल दीजेगा अभी तक आपने मेरे जितने वीडियो देखे होंगे मैं चूने का जब भी यूज बताती हूं आपको तो मैं हमेशा एक मटकी में मैंने डाल रखा चूने को उसकी गर्म करनों में बाल दीन यहां तो आपको हीट चाहिए है इसलिया अप इसको पूरा यूज़ कर रहे हूं और जीकर देखेंगे श्तूने डाले है याप देखल राल haskin या यव देख रहे हैं ऐसी हूई pag पीसी हुई चीनी है ये इसको मैंने चीनी को पीस के रखा हुआ है ये चीनी जो है न ये आपको उस तरीके से काम करेगा जैसे कि हम टूटे वे पर प्लास्टर ये डहाते हैं ये प्लास्टर का काम करेगा जो आपका चीनी है ये मैंने चीनी डाल दी चीनी थोड़ी सी इसकी कॉंटिटी जादा होगी यह डाला है अगर आप कभी भी चूने को चीनी हल्दी दाल चीनी इसको मिक्स करके रखेंगे ना कभी भी तो अगर आपने यह आज बनाया है ना तो आप इसको एक या देड़ घंटे बाद देखेंगे ना यह एक दम पत्थर सो जाएगा क्योंकि चूना है चूना बहुत जल्दी इसके अंदर से पत्थर का रूप ले लेता है यह कम से कम आपका अराम से देड़ दो धाई महीने चल जाएगा आपको परेशानी नहीं होगे आप इसको लेके डबबी में बनाके रख सकते हैं फ्रीज में रखने की जुरूद भी नहीं है इसको आपको इसको अपराम से किसी भी डबी में बहार रख सकते हैं लेकिन हाँ उपर से बंद कर दीजेगा अच्छे से इसको बंद करके रखिएगा और अलोवीरा में अपनी एक खासेत है अलोवीरा आपकी बाडी में कहीं पर भी कोई सूजन होती है उसको यह फटा-फ क्योंकि हल्दी ने अपना काम किया चूने के साथ मिक्स होकर इसने इसका कलर चेंज कर दिया है आप रात को सोते में जहां भी आपके दर्द है घुटनों में दर्द है कहीं भी दर्द है आप इसको अराम से लगाए एक ऐसा कपड़ा बनाके रख लिजेगा आप अपना कि और डेलिया पुझी कपड़े को यूज करें और इसको कोई इसकी सबसे बड़ी बात ही ए कि कुई प्राब्लम नहीं है अगर आप पंखे की नीची भी सोरें थो इसकी क्यों को प्राब्लम नहीं कि आपने जैसे सुबह उठकर अगर इसको निकाला है तो आप सचे कि हवा ही लगनी चाहिए ऐसा कुछ ही है यह देखो कितना अराम से यह तयार हो गया यह देख रहें आपको यह देखिए एक साथ बन गया एक दम से इसको अराम से लगाओ आप इसको और देखना आपका दर्द किस तरीके से भाग जाएगा आपको बिल्कुल परशानी यह दियोगी चलने फिर्ने में धीरे धीरे आपके घुतनों के दर्द को बिल्कुल खतम कर देगा और एक रात में आपको इसका रिजल्ट पता चल जाए आपको जैसे बताया कि इसमें चूना और आप देख रहे हैं पिसी हुई चीनी और हल्दी थोड़ा सा इसके अंदर में डाला है दाल चीनी पॉट यह आपको जितना फायदा करेगा उससे कहीं ज्यादा फायदा यह आपको अलोवीरा करेगा अलोवीरा अमने इसलिए डाल होंगी जब तक मैं नेक्स वीडियो डालती हूं तिल देन बावाई टेक केर अपना ध्यान रखेगा अपने से प्यार कीजेगा कीप स्माइलिंग बाई